हेलो गाईज, वेलकम टो इंगलिस एजुकेशन, इस्टूडेंट्स आज हम पढ़ने वाले हैं, लोस्ट स्प्रिंग के दोनों ही पार्ट सकोर, यह हमारा रिवीजन चल रहा है, यहाँ पर हम शोट कोशन आंसर, लोग कोशन आंसर और साथ में समरी को भी पढ़ने वाले हैं हर टाइब के कोशन आंसर आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगे, तो सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन की बात करते हैं, यह जो हमारी स्टूरी है, दे स्टूरी लोस्ट स्प्रिंग डेटन बाई एनीज जंग, तो एनीज जंग के द्वारा इसको लिखा गया है, जं जनी कि गंदे छेतर में रहने के लिए मजबूर होते हैं, और वर्क हार्ड इन वेरी डर्टी कंडिशन और बहुती गंदी कंडिशन में वो काम करते हैं, दा स्टूरी इस डिवाइड इन्टू पार्ट्स और जो कहानी है, वो हमारी दो पार्ट्स में डिवाइड है, यह स जो राइटर हैं वो फर्स्ट पार्ट में हमें बताती है कि किस तरह से वो परभावित होती है एक रैगपिकर से और वो जो है माइग्रेट हुआ था यहां पर रहते थे बंगलादेश में उसे छोड़कर अब वो सीमापुरी जो एक डेली का एक एरिया है वहां पर आकर वो स फिरोजाबाद और जो हमारी स्टोरी है ना उसमें बेंगल मेकर्स के बारे में बताया जा रहा है जो कि फिरोजाबाद के एक टाउन में रहता है दैस्टोरी टाल सब्सटाइबल लाइफ ऑफ दे टू चिल्डरन फूस इस प्रिंग यानि के चाइल्ड हुड यहां पर चा टीवी में खो गया है तो चलिए जानते हैं पर हम सबसे पहले थीम को देख लेते हैं दच्टर लोस्ट इस डिवाइड इंटू पार्ट टू पार्ट में डिवाइड किया है बोथ हार पार्ट से डिपिक्ट अपलाइट और इस ट्रीट चिल्डरन जो दुक है स्ट्रीट उसको यह पर दर्साया गया है who are forced into labor in the early childhood और अपने early childhood में यानि कि बच्पन में वो जो हैं force कर दिये जाते हैं और force होते हैं कहीं पर मज़ूरी करने के लिए the theme of the chapter is poverty and how to poor children are condemned to life of exploitation which results the laws of childhood, innocence, education and play तो देकि यहाँ पर जो पूरी स्टोरी है उसकी theme क्या है उसमें बताया गया है कि किस तरह से उनके जीवन का हनन किया जा रहा है और उनका बच्पन, उनकी जो innocence है, education है और जो उनके खेलने के दिन है वो सब छीन लिये गए है अगर हम बात करें main character की हमें जब पूरी स्टोरी के बारे में characters के बारे में पता होता है तो मच्छे से पूरे chapter को समझ लेते हैं और answer कोहीं न कहीं हम clearly कर लेते हैं तो देखिए जो हमारी first story है उसका main character है साहिब आलम के बारे में उसका पूरा नाम साहिब आलम है साहिब आलम है यंग मैन स्रों सीमापुरी डेली यूपी बॉर्डर्र की बात है सीमापुरी का छेतर है और साहिब आलम का नाम का एक लड़का है जो एक यंग बोय है कमेज क बच्चा है he is a rag picker वो एक rag picker है यानि कि कुड़ा बीनने वाला है his parents came from Bangladesh during the famine day तो देखिए वहाँ पर कुछ अकाल पर जाता है जिसके दोरान वो बंगलादेश को छोड़कर चले आते हैं और सीमापुरी में रहने लगते हैं they became rag pickers और वो जो है कुड़ा बीनने का काम करन लग जाते हैं sahib and many other children like him in सीमापुरी help dear parents earn for a leaving तो देखिए यहाँ पर बताया गया है कि sahib और उसी के जैसे दूसरे जो बच्चे हैं वो सीमापुरी में रहते हैं और अपने parents की वो जो है earning करने में मदद करते हैं these children do not wear चपल वो जो बच्चे हैं वो चपल नहीं पहनते है जूते नहीं पहनते हैं dear parents do not do not increase them to by hyzine तो देखिए hyzine के बारे में उनके जो parents उन्हें एंक्रेज नहीं करते हैं वो उनके बारे में उलब साफसफाई के बारे में वो उन्हें नहीं बताते हैं साहिब love to attend school साहिब को स्कूल जाना पसंद है with tennis watch tennis wear shoes and do better work and earn more money तो और क्या क्या चीज़े हैं यहाँ पर साहिब को पसंद है स्कूल जाना पसंद है उसे tennis देखना पसंद है उसे जूते पहनना भी पसंद है और उसे अच्छा काम करना पसंद है और ज्यादा पैसे कमाना प्लकुल अच्छा लगता है उसको suddenly one day साहिब choose another day लेकिन अच्छानक से क्या होता है साहिब और job को चुन लेता है he abounded rag picking and started working for a tea stall owner तो देखे उसने जो है rag picking करना बंद कर दिया है और उसने एक tea stall पर एक owner के साथ काम करना शुरू कर दिया है he was paid 800 and all his meals were provided तो देखे उसे पर मत 800 रुपे भी दिये जा रहे है और तीनों टाइम का खाना भी उसे मिलता है though he lost his freedom and gain a better salary and security हाला कि उसे अच्छी security मिल रही है उसे salary भी मिल रही है लेकिन उसकी जो freedom है वो खोच चुकी है अब देखे बात करते हैं मुकेस के बारे में यहाँ पर थोड़ा सा यह misprint हो रहा है मुकेस is from फिरोजाबाद यूपी नियर आगरा तो देखे सबसे पहले तो कहां पर फिरोजाबाद है वो यूपी के पास है आगरा में है आगरा के आसपास है तो मुकेस फिरोजाबाद से है everyone in Firozabad is a bengal maker और हर कोई जो Firozabad है वहाँ पर bengal making का काम करता है people here believe that they have been asked to make bengals for the entire nation तो देखें वो उन्हें ऐसा लगता है ऐसा वो विश्वास करते हैं कि उन्हें जो है पूरे रास्ट के लिए bengal making का काम करना है they believe that bengals are associated with marriage सुहाग उन्हें का विश्वास ऐसा है कि यह जो चूडियां है यह सुहाग की निसानी है so bengal making is a divine work इसलिए वो मानते हैं कि bengal making का काम जो एक बहुत ही पवित्र काम है the elders do not allow their children to look for any work other than bengal making तो देखें जो उनके parents और दूसरी तरफ these blessed bengal makers are not happy in their life और जो bengal makers है वो अपने जीवन में बिल्कुल भी खुश नहीं है क्योंकि वो इतनी ज़्यादा आर्निंग कर नहीं पाते हैं they starve भूके भी मरते हैं they become blind due to exposure of welding flame welding flame की वज़ा से उनकी eyesight जो है वो भी खो जाती है they are disgraced from all sides वो चाहते हैं कि उनका काम जो हो जादा profitable हो और इस मतलब कम खतरनाक हो लेकिन उन्हें डिस्क्रेस कर दिया जाता है हर एक तरफ से the police do not allow them to organize their own trade union जो पुलिस वाले हैं आप पर वो भी उन्हें permission नहीं देते हैं कि वो अपना एक अलग से union trade बनाए फिरोजाबाद boys dare to do anything अगर फिरोजाबाद के लड़के कुछ और करने का काम करने करना चाहते भी हैं they are bitten and dragged to prison उन्हें पीटा जाता है और फसीट कर जेल में डाल दिया जाता है मुकेस want to become a motor mechanic मुकेस एक motor mechanic बनना चाहता है he is determined and focused वो उसने अपना द्रढ निस्ट्रे कर लिया है और अपना ध्यान उसने पूरा focus की हुए है वो तो देखें आपर हम बात करेंगे अब summary की हमने सबसे पहले theme की बात की है जो मुकेस और साहिब आलम है वो इस्टोरी के main character है और यहाँ पर हम बात करते हैं समरी की जो हमारी first story है उसकी समरी की हम बात करते हैं तो देखें यहाँ पर कहा जा रहा है कि जो author है उसका सामना साहिब से होता है जो rag picking का काम करता है उसे वहाँ पर coins मिल जाते हैं और उस दूसरी चीज़े भी मिल जाती है तो देखें जो साहिब है और उसकी family है वो बंगलादेश से आए हुए है तो देखें उसके नाइवर हुड में उसकी पड़ोस में कोई स्कूल नहीं है इसलिए जो साहिब है वो स्कूल नहीं जा पाता है I here were a number of ragpickers like sahib and all of them were barefoot तो देखें आपर जो narrator है वो बताती है कि sahib की तरह मैंने और दूसरे बच्चों को भी देखा जो सभी नंगे पैर रहते हैं It was more of a tradition for ragpickers to remain barefoot तो देखें उन्हें ये बताया जाता है कि ये जो है एक tradition है ragpickers के लिए है कि उन्हें नंगे पैर ही रहना होता है They used is an excuse to conceal their poverty लेकिन ये ऐसा tradition कोई नहीं है वो अपनी गरीवी को छुपाना चाहते है और इसलिए वो ऐसा बोलते है They have no means to wear paper shoes though they earn to possess a pair तो देखें यहां पर ये ही बताया गया है कि मतलब उनके पास जूते नहीं हैं और वो जो हैं जो भी उन्हें जूते दे देता है किसी भी तरह है कि वो उन्हें पैंके खुश रहते हैं सीमापुरी देली is a heaven for ragpickers ragpickers के लिए सीमापुरी जो एक heaven की तरह है The author feels that for children garbage is an mysterious gift और अगर हम author की कही हुई बात करें तो author को ऐसा लगता है कि जो garbage है वो उन बच्चों के लिए एक mysterious gift है whereas for the elders is just means of survival और जहां तक बड़ों की बात करें तो उन के लिए वो एक means of survival है The author then comments on the dis between sahib and desire and the reality he yearns to be comfortably of enjoy pleasure of childhood play tennis and wear shoes Later sahib starts working at a tea stall तो देखे स्टार्टिंग की बात बताई जा रही है यहाँ पर जो sahib था उसकी इच्छा थी उसकी वास्त्रिक्ता क्या थी कि वो जो है मतलब काफी enjoy करता था भले ही वो rag picking करता था और वो जो है उसे tennis देखना काफी पसंद था धूते पहनना काफी पसंद था और बाद में क्या करता है साहिब जो एक tea stall पर काम करना शुरू कर देता है वहाँ पर उसे 800 रुपे पे किये जाते हैं और सारा खाना जो है उसको दिया जाता है but now he is no longer a free bird and a master of his own साहिब अब वो लेकिन एक free bird की तरह नहीं है और वो खुद का मालिक भी नहीं है वीडियो को मत करिएगा क्योंकि यहां पर हम पूरा चैप्टर बहुत जल्दी से कंप्लीट करने वाले हैं सभी टाइप के question answer समरी सब कुछ हम यहां पर पढ़ लेंगे इन दे सेकेंड पार्ट दो अथर मीटस बोई नेम्ड मुकेश तो देखेंड पार्ट में जो ओथर है वो एक ऐसे लड़के से मिलता है जिसका नाम मुकेश होता है मुकेश stays in फिरोजाबाद and belong to a family Bengal making में करता है तो देखें मुकेश जो है फिरोजाबाद में रहता है और वो वो बेंगल मेकिंग करने वाली फैमीली से बिलोग करता है most of the families in फिरोजाबाद are engaged in बेंगल मेकिंग तो देखे most of family जो है दिकतर परिवार जो है फिरोजाबाद में वो सभी बेंगल मेकिंग का काम करते हैं about 20,000 children work in the glass furnace in फिरोजाबाद 20,000 लगबग 20,000 बच्चे जो है इन भट्टियों में काम करते हैं फिरोजाबाद की they have to work in very unhealthy condition बहुत ही unhealthy condition में वो काम करते हैं मुकेश takes the author to his dilapidated house मुकेश जो है author को अपने घर में लेकर जाता है located in stinking lands वहां की जो गलियां है वो काफी चोक हैं काफी छोटी है he has been able to change the deplorable condition of his family वो चाहते हैं लेकिन वो नहीं कर पाते हैं उनकी जो condition खराब थी family की उसे change नहीं कर पाते हैं मुकेश ग्रेंड मदर regards it as their destiny और मुकेश की जो ग्रेंड मदर हैं वो उसे अपना भाग्य मानती है she says that they were born in the caste of bengal makers and have seen nothing but bengals in their life तो देखे वो कहकर बताती है कि वो एक ऐसी family में उनका जन्म हुआ है जहाँ पर bengal maker है और bengal making का ही काम उन्हें करना पड़ता है वो कहती है कि पूरे जीवन में हमने और कुछ नहीं देखा बस bengals देखी है the author feels that the life of bengal makers is a vicious cycle of pain and misery of which there is no end तो देखे जो author है उन्हें ऐसा feel होता है कि यह जो bengal makers है यह ऐसे चंगुल में फसे हुए है जहाँ पर pain है दुख है और इसका कोई अंत भी नहीं है the author sees a girl named Savita वही पर author एक लड़की को देखती है जिसका नाम Savita होता है in other hutment hutment मतलब वो उनके घर के पास ही रहती है she says that she has not enjoyed even one full meal in meal all her life तो देखे वो कहती है कि उन्होंने जो है पूरे जीवन भर पेट भर के भी खाना नहीं खाया है the author says that cry of poverty ring in every home in Firozabad author बताती है कहती है कि जो गरीबी है वो हर एक Firozabad के हर एक घर में है these poor people are exploited by साहुकार, policeman, middleman, bureaucratur and politician तो देखे यहां पर जो author है वो यह भी बताती है कि जो लोग हैं वो किसके द्वारा हनन किये जा रहे है साहुकार, policeman, middleman इन सब के द्वारा जो है उनका हनन किया जा रहा है वो भी नहीं चाहते कि वो इन सब चीजों से बाहर निकले the author feels happy that Mukais had decided to go to go to a garage and learn the job of the motor mechanic अब ओधर जो हैं काफी खुस होती है यह महसूस करके कि जो Mukais है उसने decide किया है ऐसी जोब को चूज करेगा और वो गैराद जाएगा dreaming of flying, airplanes seems too distant and too big a dream for him तो देखिए अगर उससे यह पूछा दाता है कि क्या तो मैरो प्लीन उडाओगे तो वो बना कर देते हैं क्योंकि वो जानते हैं कि यह मेरी सपनों से काफी दूर की चीज़े हैं वो उसे पूरा नहीं कर सकता है at least being a mechanic will help him to be a master of his own तो देखिए वो यह जानता है कि motor mechanic बन के mechanic बन के वो खुद का मालिक बन सकता है he would be able to remain independent unlike sahib और वो जो है independent रह सकता है जिस तरह कि sahib नहीं रहा है यानिकि उसने अपना ragpicking का काम करके दूसरे इंसान की shop पे वो काम करने लग जाता है देखिए यहाँ पर हम पढ़ेंगे short question answer और यह हमारे word limitation होती है इनके 40-50 words तो देखिए काफी easily हमने इनको समझ लेंगे क्योंकि हमने बहुत अच्छे summary को chapter को और यहाँ पर हमने characters के बारे में जान लिया है तो देखिए हमारा question number one है what wikis circle are the bengal makers trapped in तो देखिए किस wikis circle में यानि कि किस चंगुल में जो है bengal makers फसे हुए थे the bengal makers are caught in a vicious web which started from poverty to indifference then to greed and finally injustice तो देखिए जिस चंगुल में वो फसे हुए थे ना वो गरीबी से लेकर start होती है indifference तक होती है लालत से और finally उनके साथ जो अन्याय हो रहा होता है this is because of police middleman तो ये कुछ keeper of law ये लोग होते हैं जिनकी वज़ा से ये उस चंगुल से नहीं निकल पाते हैं impose ferennial poverty on them और इनहीं की वज़ा से वो इस गरीबी में फसे हुए हैं तो देखें आपर कुछ लोग हैं जो इसका कारण बने हुए हैं कि वो जो है इन लोगों को उससे बाहर नहीं निकलने देती हैं why could the bengal makers not organize themselves into cooperative क्यों जो bengal makers हैं वो नहीं हो सकते थे organize अपनी नहीं बना सकते थे एक साथ नहीं जुड़ पा रहे थे most of the young bengal makers have fallen into trap of middle man तो देखें बहुत सारे जो young bengal makers थे वो उन middle man के जाल में फस चुके थे they are also afraid of the police उन्हें police का भी डर था they know that the police will haul them up, beat them and drag to jail for doing something illegal क्योंकि वो जानते थे अगर वो बाहर हटके इससे कुछ काम करना चाहेंगे तो जो policeman है वो उन्हें घसीट कर पीट कर jail के अंदर डाल देगी और उनके उपर कोई भी हिल जाम लगा दिया जाएगा there is no leader among them to help them see things differently अब उनके बीच कोई leader भी नहीं था जो इन चीजों को अलग तरीके से देख पाई next question है हमारा what does the writer mean when he says sahib is no longer his own master तो यहाँ पर writer का क्या मतलब होता है इस sentence को कहने से sahib is no longer his own master वो अब खुद का मालिक नहीं रहा है इससे क्या मतलब था author का the writer mean that still sahib was a ragpicker मतलब अब तक तो जो sahil था वो एक ragpicker था he was carefree boy वो बिलकुल tension free था who would work have time for himself and enjoy the work he was doing तो वो क्या करता था मतलब अपनी मर्जी से काम किया करता था खुद से enjoy किया करता था वो पने काम को करते करते काफे enjoy भी किया करता था but from the time he had started working in a stall with other supervising his work अब वो एक ऐसे tail stall पर काम कर रहा था जिसके काम को कोई और supervise करता था he changed मतलब वो की जो condition थी वो बदल गई थी he had to become a responsible and could not be free like earlier अब वो जो है जिम्मेदार बन गया था पहले की तरह वो अब free नहीं था he was no longer his own master और वो खुद का बालिक भी अब नहीं था what does the title lost spring convey यह जो हमारा title है यह हमें क्या सीख देता है क्या बताना चाहता है देखते हैं lost spring is associated with childhood तो देखिए जो हमारा word है spring यह क्या इन सब रीपर्जेंट करता है like spring और जो childhood होता है वो किस की तरह होता है एक spring की तरह होता है a child bloom in childhood और जो बच्चा होता है वो अपने बच्पन में ही पढ़ता है खिलता है ग्रो करता है यह सब कुछ करता है इन्जोई करता है however adjust poverty and thoughtless traditions result in the laws of child like innocence and much needed education तो देखिए अब उनके उपर जो यह गरीबी का भार है ना उससे क्या हो गया है उन्होंने अपने बच्पन को खो दिया innocence को खो दिया और जिस education की जहां पर उन्हें जरूरत थी जिस समय पर अब वो भी education उन्हें नहीं मिल पाती है millions of children like sahib and mukes lost a spring in their lives because they compelled to do hazardous work to provide a living for their family and themselves तो देखिए sahib और mukes जैसे बच्चों के बारे में बताया जा रहे है कि उन्होंने इपने बच्पन को खो दिया है क्योंकि वो अप ऐसी condition में काम करते हैं जो उनके लिए काफी खतरनाक है और उन्हें काम करना पड़ता है अपनी family के लिए और खुद के लिए लिए गया है what is the condition of the children working in the glass furnace of फिरोजबाद किया किस तरह की condition है उन बच्चों की जो की glass furnace में फिरोजबाद में करते हैं काम देखिए more than twenty thousand children illegally work in glass Phirozabad in Phirozabad आगे 20,000 बच्चे इं करते हैं यह वर्क अराउंद फर्न फर्नेस इं उन यह तंपरेचर विध वेल्ड ग लास तो दीखेए वह यहां पर वेल्डिंग होती है ग्लास को वह पर काम करते हैं यह वह यह वह ism अंदकार भरी जेलों जैसे जेल होती है ना अंदकार की पिल्कुल ऐसे ही काम करते हैं वहापन लाइट नहीं है एयर भी नहीं है उनकी आंखे जो हैं उस संधेरे में काफी ज़दा इरजस्ट हो गए है इतना काम वो बाहर की रोशनी में भी नहीं कर पाते हैं जितना की इजीली वो उस डार्कनेस में कर लेते हैं वो पूरा दिन भर काम करते हैं तो देखे कुछ बच्चे उन में से ऐसे भी हैं कि बड़े होने से पहले ही उन्होंने अपनी आखो को खो दिया है नेक्स्ट कोईशन है वो दूसरा काम नहीं कोई भी दूसरा काम नहीं करते हैं तो देखे जो माइं नमबिंग यानि के दिमाग को ठका देने वाला जो काम है दिन भर जो हर्ड वर्क हुग करते हैं उनकी जो दूसरी डिजायर्स है कि वो दूसरी चीजों को कर सके अपनी कंडिशन को चेंज कर सके अपने सपनों को पूरा कर सके वो सारी चीजे जो है खतम हो जाती है वो मर जाती है इन फिरोजाबाद डूइंग एनी अधर वर्क नीड रिबिलियन तो देखें और फिरोजाबाद जैसी सिटी में दूसरा कोई काम करना क्या है विद्रोग की तरह है तो देखें यह पर बताया गया है कि जो उनकी स्ट्रॉंग विल है डिटर्मिनेशन है बेंगल मेकर की या कुछ भी करने की अपनी फैमिली से अलब जाकर कुछ करने की उनकी फैमिली कहती है हमारा टैरेडिशन है और उनके अंदर कमी है क्योंकि वो जाग रुक नहीं है और उन्हें मोका भी नहीं मिल पाता है कि जिससे कि वो इस काम से हटकर कोई दूसरा काम कर सकेंगा नेक्स्ट हमारा कोशन है वाइड गारबेज मीन्स टू चिल्डरन आफ सीमापुरी अंडियर पैरेंट्स तो देखें यह पर पुछा गया है जो गारबेज है सीमापुरी में जो गारबेज है या रैड़ पिकिंग क्यों काम है वो चिल्डरन के लिए क्या माईने रखता है और उनके पैरेंट्स के लिए वो क्या माईने रखता है तो देखे, for elders in Seemapuri, since they are rat picking garbage, is a mean of survival. तो देखे, parents के लिए तो उनका मतलब, rat picking का मतलब क्या है? Means of survival है, कि उन्हें अपनी जीवी का कमानी है. However, the children of Seemapuri garbage is wrapped in wonder. लेकिन जो बच्चे हैं, उनके लिए वो एक wonder है, एक आस्चरिया है, क्योंकि महाँ पर उन्हें कभी कुछ चीजें मिलती थी, कभी कुछ, तो इससे वो काफी आस्चरिया चकित भी होते थे, और उन्हें काफी interest भी आता था, उन्हें जो को खोजने में. Sometimes they expect to find a coin, कभी-कभी उन्हें एक सिक्का भी मिल जाता था, and rises their hope to finding more, और इससे उनकी जो आशा थी वह ज़्यादा जागरेत होती थी, कि उन्हें हो सकता है, कुछ और सिक्के भी मिल जाएं. It is his करम and destiny, what is Mukais family attitude toward their situation? तो देखें, यह जो word कहा गया है, उन्होंने कहा, यह हमारा करम है, हमारा भाग गया है, तो Mukais की family का क्या रवया था, क्या सोचना था, इस situation को लेकर, ठीक है, तो देखें, Mukais grandmother regard it as their destiny, तो देखें, Mukais की जो grandmother थी, वह उसे अपना भाग्य मानती थी, she says that they were born in the caste of Bengal makers, वह ऐसा सोचती थी, तो देखें, Mukais की family क्या सोचती थी, वह उसे अपना भाग्य मानती थी, और उन्होंने जो है, कोई भी बदला उनके जीवन में, सोचने के बारे में बिल्कुल छोड़ी दिया था, How is the Bengal industry of Firozabad a curse for the Bengal makers, किस तरह से जो Bengal industry थी फिरोजबाद की, वो Bengal makers के लिए कभी शाफ थी, तो देखें, men have to work in a dinghy cell, without air and light, तो जो आदमी थे, वो बिना परकास वाली जगह पर, बिना हवा वाली जगह पर काम किया करते थे, इस रिजल्ट रिजल्ट हुआ कि उन्होंने अपनी आखों की रोस्नी खोदी थी and go blind with the dust from polishing the glass bengals, तो देखें, उनकी जो आखें वो अंधे हो गए थे, क्योंकि वो पॉलिसिंग करते थे glass bengals को उसकी वज़े से, तो देखें, वो इन लोगों के द्वारा भी उनका हनन किया जाता था, वो उन्हें आगे नहीं बढ़ने देते थे, तो देखें, ऐसी कंडिशन में उनकी जो गरीबी थी, वो मतलब गरीबी ही बनी हुई थी, वो आगे नहीं बढ़ पा रहे थे, और कहीं बारतों ने कहीं दिनों तक खाना भी नहीं मिलता था, therefore it is a curse for them, और इसी तरह से वो उनके लिए एक अभिशाप की तरह हैं, नेक्स्ट अमारा कोश्चन है, डिस्क्राइब दा आयरेनी इन साहिब्स नेम, आयरेनी यानिके विडियम बना मतानी हैं, साहिब के नाम की क्या है, तो देखें, साहिब का पूरा नाम था साहिब आलम और उसका मीनिंग होता है, लोर्ड ओफ यूनिवर्स यानिके इस पूरे भ्रमान का भगवाँ, गरीबी का मारा हुआ था, वो तो अपनी नाम का मतलब भी नहीं समझता था, उसके नाम से हटकर वो गरीबी का मारा था, नंगे पैन हैने वाला था, होमलेस था, एक रैगपिकर था, जो देली में अपनी लिवली हुड के लिए कही न कहीं कोशिश कर रहा था, इस नेम इस इन टोटल कंट्रास्ट, इस वैरी एक्सिस्टेंस एंड इस दस आइरोनिकल तो देखे इस तरह से वह एक आइरोनिकल था उसका जो नाम था क्योंकि वो तो इसका मतलब भी नहीं समझता था कि उसके नाम का मतलब क्या है, तो देखे यहां पर चप्पल वर्ड हुआ उसका क्या रिफ्रेंस था उससे संदर भी करना है, तोस्ट स्प्रिंग में और हमें बता रहा है कि किस तरह से जो एकॉनमिक कंडिशन थी वो रैक्पिकर्स की वो क्या थी, तो रैक्पिकर्स बर एक्स्ट्रीमली पुआ, तो रैक्पिकर्स थे वो बहुत ज़्यादा गरीब थे, उनके पास पैसे नहीं होते थे कि वो चप्पल को खरीज सके, वो बहुत ज़्यादा गरीब थे, उनका क्या था, कि उन्होंने कमाया और खाया, ये उनका था, देखे, वो जो है, उनका कही न कही हननन भी किया जा रहा था, जैसे कि हमने चक्टर में पढ़ा कि उनके राशन कार्ट बना दिये गए थे, वो भी अपने फाहिदे के लिए, ठीक है, और वो उनके पास और कोई काम करने के लिए भी नहीं था, उनके पास घर नहीं था, जिसके अंदर वो रहा सके हैं, इसनिंग दैम तो सी तो डिस्टिंक्ट वर्ड इन दा कंट्रास्ट ओफ मुकेश, तो देखे हैं, पर मुकेश की बात की जा रही है, उसके संदर में बात की जा रही है, कि जो राइटर है, वो तुद की है, दो अलग अलग संसार के बाहरे है, यहाँ पर जो मुकेश है, वो इक बैंगल मेकर संदर में हमें बताना है, विच टू वर्ड इस अनिस जंग रेफर्स तो देखें, कौन से दो अलग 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 वर्ड के बारे में अनिस जंग यहाँ पर बात करती है, एक तरफ तो जो गरीबी के बारे हुए लोग थे, और वो जो है, कही न कहीं बंधे हुए थे, और वो अनपढ थे, और वो जो है, बढ़ नहीं पा रहे थे, आगे निकल नहीं पा रहे थे, और जब जो दूसरी साइड है जो दूसरा वर्ड है उसके बारे में वो बताती है कि इसमें साहुकार, मिडल मैन, पुलिसमैन ये सब लोग थे और who answered that these poor people continue to entangled in a vicious circle of poverty जो खुद ही decide कर रहे थे कि वो लोग जो है इस गरीबी के अंदर ही फसे रहेंगे both these words are stark contrast to each other और दोनों ही संसार एक दूसरे से बिल्कुल विपरित इहां पर दिखाई देते हैं अतलब एक तरफ तो जो गरीब लोग हैं वो गरीबी में फसे हुए हैं और दूसरी तरफ वो जो दूसरे लोग हैं अमीर लोग हैं वो उनके future को decide कर रहे थे why did sahibs parents leave dhaka and migrate to India क्यों sahib के parents ने ढाका छोड़ दिया और वो इंडिया में आकर बस गए sahibs parents belong to dhaka in bangla देश साहिब के parents थे वो ढाका बंगला देश के रहने वाले थे where they lived mid-est green fields जहां पर वो green fields में रहते थे वहां पर जो हरे खेते उनके बीच में ही रहते थे they and other ragpickers left their home many years ago and migrated to India in search of a livelihood तो देखे वो जो रैगपिकर्स थे वो और कुछ लोग और थे उनके साथ जो रैगपिकिंग का काम करते थे वो इंडिया में आकर बस गए थे अपनी जीवी का कमाने के लिए as their home and fields were destroyed in a storm क्योंकि उनके जो घर थे वो तबहा हो गए थे उनके खेत जो है वो तबहा हो गए थे तुफार में this forced them to come India और इसी की वज़ा से वो भारत आने के लिए बादित हुए थे where they settled in a slum of सीमापुरी जहां पर वो सीमापुरी के slums में यानि के जुगी जोपड़ी में आकर बस गए थे what job did sahib take up was he happy तो देखे किस तरह की job जो है साहिब अब कर रहा था और क्या वो खुश था sahib took up a job at the tea stall tea stall पर वो job कर रहा था where he had performed several odd jobs जहां पर वो उसे और भी दूसरे काम करने होते हैं including getting milks from the milk booth जैसे की उसे milk booth से milk लेकर आना होता था he was not happy वो वहाँ पर खुश नहीं था as he had lost the year independence क्योंकि उसने पनी स्वतंतरता वहाँ पर खो दी थी तो he earned 800 and got all meals free he was no longer his own master हाला कि वो 800 रुपे कमा रहा था और उसका तीनों टाइम का खाना बिल्कुल free था फिर भी वो खुद का माले कभी नहीं था whom does any is junk blame for the sorry polite of the bengal makers तो देखें यहां पर any is junk जो है वो जो bengal makers की खराब condition थी उसके लिए वो किसे blame करती है any is junk blame the middle man, policeman, law makers इन सब को जो है वो उसके लिए blame करती है these people conspire and exploit the poorest bengal makers उनका सोचना ऐसा था कि यही लोग उनका हनन कर रहे हैं और उनके बीच में वो कही न कहीं politics कर रहे हैं they pay them marks wages, do not let them from cooperative and compel their children to join the same trade at an early age तो देखें कहीं न कहीं वो जो है उन्हें कम wages पर काम करने के लिए बादित करते थे और वो जो है उन्हें एक साथ एक संस्था बनाने नहीं दे रहे थे उनके बच्चों को वो जो है चाहा रहे थे कि वो इसी काम के अंदर अर्ली एज में लगे रहे हैं what was Mukais dream Mukais का क्या dream था in your opinion did he achieve his dream क्या आपके opinion मतलब आपके विचार में उसने अपना dream achieve किया तो देखें Mukais dream was become a motor mechanic एक motor mechanic बनने का उसका aim था उसका dream था it is no doubt difficult no doubt difficult for Mukais to achieve his dream as he is torn between his desire and his family tradition which he cannot escape तो मतलब वो जहां तक है वो अपने मतलब उस tradition से अपनी family से नहीं बच पाया था beside he has faced a number of obstacle in the form of sahukar middleman मतलब इन सब लोगों के बीच उसे बहुत सारी बाधाएं भी देखने के लिए मिल रही थी कि वो अपने सपनों को पूरा करे however his will to work hard हाला कि उसकी इच्छा क्या थी कि वो कठिन परिश्रम करेगा and his strong determination could make him achieve his dream और यही जो उसकी determination थी strong determination सी उससे वो अपना जो अच्छी उसका dream था उसे अच्छीव कर सकता था next हमारा question है in spite of despair and disease preventing the lives of the slum children they are not devoid of hope how far do they do you agree रहा जा रहा है कि मतलब निरासा के विमारियों के बावजूर भी जो slum में रहने वाले बच्चे हैं उन्होंने पनी आसा को नहीं खोया क्या आप इस चीज को लेकर अगरी है in spite of growing up में despair and disease children who live in the slum have to desire to achieve something big in life like mukais तो देखे कहा जा रहा है कि निरासाग ही भी और बीमारियों के बावजूर भी slum में रहने वाले जो बच्चे थे ना वो कुछ अचीव करना चाहते थे this was that they are not devoid of hope इससे पता चलता है कि उनकी आशा भी नहीं खोई थी अगर हम साहिब की बात करें तो उसकी इच्छा थी कि वो school जाए और पढ़े मुकेस की अगर हम बात करें तो वो एक डार्क डिंगी सैल में काम करता था लेकिन फिर भी वो एक मोटर मेकानिक बनने का सपना देखता था जो बहुत ही which is very much against his family टेरेडीशन उसकी परिवार का जो टेरेडीशन था उससे हट कर वो सोच रहा था वाज साहिब happy working at the tea stall यसे हम ऐसे ही पढ़ लेते हैं साहिब जो है बिल्कुल भी खुस नहीं था tea stall पर काम करने के लिए क्योंकि वो जो carefree look था वो उसके अंदर नहीं दिखाई दे रहा था वो उहाँ पर satisfied नहीं था वो जिम्मेदारियों से बंद गया था और जो rag picking plastic bag था ना उससे वो काफी ज़्यादा जो canister वो लेकर जाया था जाया करता था वो काफी ज़्यादा भारी थे वाट मेक मुकेश different from other boys in his age तो देखें उसकी उमर के जतने भी लड़के थे मुकेश उनसे अलग क्यों था मुकेश is different from other boys because he dream he dare to dream of doing something else other than bengal making क्योंकि वो जो है bengal making से हट कर कुछ और सपने भी देख रहा था he dream to be motor mechanic motor mechanic बनना चाहता था to drive a car has conviction needed to pursue his goal और वो जो है determination भी थी उसके अंदर कि वो अपने goal को achieve कर सकते why do you think मुकेश is content to dream a car and does not dream to fly a plane तो देखिए क्या आपको ऐसा आपको क्यों लगता है कि जो मुकेश था वो अपने car को motor mechanic को mechanism को लेकर ही तंतुष्ट था वो नहीं चाहता था कि वो एक plane को बढ़ा है ऐसा क्यों था मुकेश is content only to dream a car किवल car का ही वो सपना देखता था because he is very well aware of the fact that his resources are limited which would not allow him to fly an aeroplane क्योंकि वो जानता था वो इस बात को लेकर काफी aware था कि उसके जो resources वो काफी limited है और वो जो है एरपलेन है उसे afford नहीं कर सकता है मुकेश is truly unlike other children जो मुकेश था वास्तों में दूसरे बच्चों से बलकुल अलग था तो यह फोस्ट वर्क एस चाइड लेबर इन गार्बे इन बैंगल मेकिंग इंडस्ट्री हलाकि वो से भी फोस्ट किया गया था वो बैंगल मेकिंग का काम करी इंडस्ट्री में कि वो एक मोटर मेकानिक फिर भी उसका एक सपना था कि वो एक मोटर मेकानिक बनिग क्या आपका विश्वास है कि जो गोट गिवन लाइने से उसे तोड़ा जा सकता है तो देखें यहां पर हमें अपना एक पॉजिटिव थोड देना है यस आई बिलिव दाट गोट गिवन लाइने से तोड़ा जा सकता है दो मुकेस ग्रैंड मदर डिड नॉट बिलिव सो हला कि जो मुकेस की ग्रैंड मदर है वो इस चीज़ पर विश्वास नहीं करती थी वो क्या थी थी हमारा जर्म ही इस कास्ट में हुआ है बट मुकेस दिद नॉट वांट तो कंफाइन हिमसेल्फ तो भी टैरेडिशनल काल्ड गोट गिवन लाइनेज और विश्वास नहीं करती थी तो देखें लेकिन जो मुकेस था वो इस टैरेडिशन को नहीं मानता था उसका सपना था कि वो एक मोटर मेकानिक बने आप ऐसा कैसे सोचते हैं कि जो ऑथर है उसकी लाइफ जो में काफी ज़्यादा परभाव उसकी लाइफ जो है काफी ज़्यादा परभावित हुई उन बच्चों को मिलकर उनकी फैमिलीज को मिलकर जो कि लोस्ट स्प्रिंग में डिस्क्राइब की गई है ओथर की लाइफ ज़्यादा परभावित होती है उनकी कंडिशन को देखकर उनकी गरीब बच्चों की कंडिशन को देखकर तो यह अपने चाइल्ड हुड का जो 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 ए था उसे कही न कहीं मिस किया है और किस वज़े से जो सो सो एकोनोमिक कंडिशन थी उसकी वज़े से डिनेट दा ओपॉर्चुनिटी ऑफ स्कूलिंग फोस इंटू लेबर लेबर अर्ली इन लाइफ तो देखें उन्हें स्कूल जाने का मुखा नहीं मिल रहा था और उन्होंने जो है अपने चाहती थी कि वो बच्चे जो हैं एजुकेटेड हों गाईज अब हम पढ़ने वाले हैं लोंग कोशन तो देखें अल्मॉस हमने अपने चक्टर को कंप्लीट कर लिया है यहां से कुछ एक्स्ट्रेक्ट भी आते हैं अगर आप एक्स्ट्रेक्ट की वीडियो भी चाहते है तो आप कमेंट सक्षन में बता सकते हैं चलिए स्टाट करते हैं और जानते हैं लोंग कोशन और देखें यहां पर हमारे लोंग कोशन की वर्ड लिमिटेशन होती है 122-150 वर्ड तो हमारा पहला कोशन है मुकेश फाइंड इंसेल्फ कोट बिट्विन तू जिस्टिंक वर् दो अलग अलग संसार के बेच में हाओ डू दे अफेक्ट इस लाइफ किस तरह से उसका जीवन उनकी वजह से परभावित हो रहा था एंड दाट ओफ अधर बैंगल मेकर्स और किस तरह से वो दूसरे बैंगल मेकर्स से थोड़ा डिफरेंट था ठीक है मुकेश का जनम हु देखें जो एक्स्प्लयूइटर्स थे और बैंगल मेकर्स थे उनके बीच उसने अपने आपको पाया जो दोनों अलग-अलग थे बैंगल मेकर्स आर कंस्टैंटली ऐफ्टेड बाएदे स्टिग्मा ऑफ कास्ट एंड पोवर्टी तो देखें जो बैंगल मेकर्स थे वो लगातार प्रभावित हो रहे थे अपनी कास्ट के स्टिग्मा से और गरीबी थे आर फोर्च बाइदा सरकंस्टांसेज तो वर्क इन डिंगी सेल्स विच नम्स दियर माइंड और रोब्स दैं ओफ एनी इनिसियर्थ तो देखे किसी भी शुरुवात को वो नहीं कर पा रहे कि वो ऐसी थी कि वो डिंगी साल में काम करते थे और जो माइंड था ना उनका वो जैसे कि थक सा जाता था गाम करना बंद कर देता था ऐसे लगता था जैसे किसी ने फोर्स किया है कि वो इसी काम में लगे रहेंगे उन लोगों ने विश्वास करना शुरू कर दिया था कि यही उनका भाग्या है not being able to teach their children anything else और उनने सोचना शुरू कर दिया था कि वो अपने बच्चे को और कुछ नहीं सिखा सकती है they all are forced to live in adjust poverty and misery मतलब वो सभी force किये जा रहे थे कि वो उस गरीबी में दुख में adjust हो वही पर रहे वो as for the exploiters they did not allow Bengal makers to form to cooperative and anyone to lead or take initiative तो देखे वो नहीं चाहते थे जो exploiters थे वो नहीं चाहते थे कि जो Bengal makers है वो एक अपनी union बनाए या उनका कोई leader हो जो सुरुवात कर सके मुकेस में भी in the middle of this और मुकेस भी उन सब के बीच में ही था but he dare to dream different लेकिन उसने अलग सपना देखने की मत की he is willing and determined to work hard to become a motor mechanic and break away from this vicious circle उसकी इच्छा थी और उसका द्रड़ता से जो है सोच रहा था कि वो जो है hard work करेगा motor mechanic बनेगा और इस circle से इस चंगुल से वो निकल आएगा next हमारा कोशन है grinding poverty and terrorization condemn the children of rag pickers or bengal makers of the to a life of exploitation such children are deprived of all opportunities in life Mukesh who puts out of the existing profession of his forefathers by resolving to start new job for a motor mechanic symbolize the modern youth what lesson do you learn from the Mukesh example तो दिखें यहाँ पर जो गरीबी थी जो लोग थे वो गरीबी में पिस रहे थे टरडीशन में पिस रहे थे जो children से rag picking करने वालों के या bengal makers के और वो जो है उनकी जो life थी उसका हनन किया जा रहा था और इस तरह से कि जो बच्चे है ना उन्हें की जो पूरी जो मौके मिलते है ना बच्चों को वो उनसे चीन लिये गए थे लेकिन यहाँ पर अगर हम Mukesh की बात करें तो वो चाह रहा था कि वो जो उनके फोर फादर का उनके पूरवजों का जो प्राफेशन है उसे छोड़ कर कुछ नया सीखे और मोर्टर मकैनिक वो बनना चाहता था तो यही दिखाता है कि वो एक मोर्टर्न यूथ था और पूछा जा रहे है कि क्या लेसन आप क्या लेसन जो है हम सीखते हैं मुके इसके इस एक्जामबल से तो देखिए ये के बल मतलब गरीबी ही नहीं थी उन्होंने अपना टारीडिशन भी माल लिया था जिससे कि जो रैगपीकर्स और बैंगल मेकर्स के बच्चे थे ना उनका हनन हो रहा था तो देखिए एक तरह तो वो उसे अपना टारीडिशन मानते थे गरीबी के जाल में वो फस चुके थे दूसरी तरह वो कास्ट को लेकर बैठे हुए थे कि हमारा जनम ही ऐसी कास्ट में हुआ था और दूसरी तरफ वो उनके लोगों के बीच में फसे हुए थे जो मिटल मैन और साहुकार थे उनके चंगल में फसे हुए थे वो all of them have created a situation from which there is no way out मतलब उनकी condition ऐसी बना दी गई थी उनके हास पास जो इसी थी थी वो ऐसी बना दी गई थी कि उनके पास कोई रास्ता ही नहीं था वह से निकलने का the trap do not have the guts to break out of it तो मतलब जो जाल था ना उसे तोड़ने का कोई रास्ता ही नहीं था कोई गटस ही नहीं कर पा रहा था मुकेस in fact is like a ray of hope with his dream of becoming a motor mechanic लेकिन वास्तों में जो मुकेस था ना उसमें एकासा की किरन देखी और उसने जो है ड्रीम देखा सपना देखा एक motor mechanic बनने का he wants to opt out of existing profession of his forefather तो देखे वो निकलना चाहता था उसके जो पूरवजों का profession था उससे बहार निकलना चाहता था he has resolved to start a new job as a motor mechanic उसने निश्चे कर लिया था कि वो एक motor mechanic की job करेगा the long distance to garage where he will learn the work of motor mechanic does not deter him तो देखे उसने निश्चे कर लिया था हलार कि जो गेरार से वो काफी दूर था लेकिन फिर भी वो उसे सीखेगा, वहाँ पर जाएगा He is prepared to walk, वो पैदल चलने के लिए भी तेयार था बट ही इस फ्रिम लेकिन उसका जो विश्वास था वो द्रड था अपनी बात पर He symbolize the youth of his clan मतलब इससे पता चलता है कि वो एक modern youth था और वो जो है change करने की change कर सकता था If this persist, the day is not far when a new generation will bring brightness and hope to the dark and dingy homes of these poverty-reden workers तो देखें यहाँ पर वो कहरें कि अगर वो ऐसा करता है तो इसससे पता चलता है कि जो new generation होती है ना वो brightness ला सकती है, hope रखती है, वो एक आसा रखती है कि वो उन चीजों को बदल सके जो डिंगी हों से उन्हें change कर सके और जो गरीबी है उसको हटा सके देखें हमारा next question है How is Mukes more ambitious in the life than sahib? Give one reason answer तो इसमें पूछा गया है कि Mukes जो है वो जादा ambitious था जादा इचुक था अपनी life को बदलने के लिए साहिब से इसका हमें एक reason भी देना है तो देखें Mukes is definitely more ambitious than sahib साहिब से definitely Mukes जो है जादा ambitious था unlike most of his friends in Firozabad उसके जो दूसरे दोस्ते थे ना वो ऐसे नहीं थे जो Firozabad में थे Mukes did not want to follow the profession of bangle making making bangles तो देखें Mukes नहीं चाहता था कि वो भी bangle making का का काम करें no one else could dare to think of breaking the conventional style of living लेकिन और कोई ऐसा नहीं था जो इस style को living style को change करना चाहता हूँ Mukes dreamed of becoming a motor mechanic Mukes ने सपना देखा कि वो एक motor mechanic बनेगा he had already decided to go to a garage and learn about cars उसने निश्चे कर लिया था कि वो garage जाएगा और car के बारे में सीखेगा दोदा गेराज was a long way from his home हलाकि जो गेरास हो काफी दूर था उसके घर से he was prepared to walk that distance और इस distance को वो पैदल चल कर पूरा कर सकता था he insisted on becoming his own master उसने जित पकड़ ली थी कि वो जो है खुद का मालक बनेगा खुद का काम करेगा साहिब on the other hand had sacrificed his freedom as a rag pickers to take up the salaried job that would pay him 800 and give him all his meals जबकि साहिब ने जो है समझोता कर लिया था अपनी freedom से और उस वो उसने जो है एक job पकड़ ली थी जिस पर उसे salary दी जाती थी 800 रूपीज और खाना दिया जाता था now he was no longer his own master अब देखें situation बिलको लग थी पहले वो खुद का मालिक था लेकिन अब वो अपना मालिक नहीं रहा था he had lost his carefree look उसने अपना carefree look खो दिया था which he had when he was a rag picker जब वो एक rag picker था तब वो carefree रहता था लेकिन अब नहीं था the canister that he carried seem heavier than the bag he carried as a rag picker जैसे वो एक rag picker था एक प्लास्टिक बैग लेकर जाया करता था लेकिन जो canister थे milk के वो उससे ज़्यादा भारी थे for this job was not to his liking हलांकि वो उस job को बिलकुल भी पसंद नहीं करता था यह पर देकि कुछ और questions दिये गए हैं जिने आप खुद से भी पढ़ सकते हैं बिलकुल मिलते जूलते questions हैं क्योंकि वीडियो आपकी काफी लेंदी हो रही है वनावर के आसपास होने वाली है और अगर आपको यह PDF चाहिए यह सभी questions चाहिए तो यह सभी आपको वीडियो के description box में मिल जाएंगे यह PDF मैं आपकी upload कर दूँगी यही पर आपको इसका link मिल जाएगा यहां से आप open कर सकते हैं questions को पढ़ सकते हैं I hope सभी questions आपके clear हुए होगे chapter आपका clear हुआ होगा हमने one video में इसको complete करने की कोशिश की है और यहां पर जो questions आते हैं extract के अगर आप च आपके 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 आपक झाल झाल